राम राम जी। आजकल आपको पता है कि आजकल जो न्यूज़ में चल रहा है tanishq tanishq आपको पता है एक ज्वेलरी चीज़ है जो ज्वेलरी सेलिंग करते हैं। tanishq के विज्ञापन में एक हिंदू महिला की गोद भराई की रस्म को दिखाया गया है। विज्ञापन के love jihad को बढ़ावा देने के आरोप में लोगों के सोशल मीडिया पर tanishq का बहिष्कार शुरू हो गया। बॉयकॉट ट्रेंड करने लगा, बॉयकॉट tanishq. अपीलों की वजह से कंपनी ने विज्ञापन को वापस ले लिया। कुछ इसी तरह का विवाद होली के दौरान सर्फ एक्सेल में भी देखा गया था। तो ऐसा विज्ञापन क्यों लाते हैं और लाते हैं तो लोगों को दिक्कत क्या होती है, is video में इस आपको पता लगेगा। tanishq कंपनी ने ज्वेलरी है जो, उसने अपनी गलती भी मानी है। अगर वो उसको ये पता है कि गलती थी तो उसने ऐसा क्यों किया। मशहूर ज्वेलरी ब्रांड tanishq ने अपने एक विज्ञापन को love jihad को बढ़ावा देने के आरोप में लगने के लिए बाद हटा लिया है। वहीं इस बीच अब पूरे मामले पर टाटा समूह, टाटा ग्रुप के मशहूर ज्वेलरी ब्रांड tanishq की सफाई आई है। कंपनी के प्रवक्ता ने कहा है, पेश करते हुए अपनी सफाई दी है। कंपनी का कहना है कि इस एड फिल्म का मकसद किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं था, इसलिए इसे वापस ले लिया गया है। बता दें कि कंपनी के एक ऐड को लेकर सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग शुरू हो गई, बॉयकॉट करने की मांग उठने लगी, जिसके बाद कंपनी ने अपना ऐड वापस ले लिया। कंपनी ने बयान जारी करते हुए कहा, उसके अभियान के पीछे विचार एवं चुनौतीपूर्ण समय के दौरान विभिन्न क्षेत्रों के लोगों, स्थानीय समुदाय और परिवारों को एक साथ आकर जश्न मनाने के लिए प्रेरित करना था, ना कि किसी विज्ञापन के जनमानस को खुशहाल होने का मौका देने के बजाय मूल उद्देश्य से भटक गया। एड फिल्म ने अपने उद्देश्य के विपरीत लोगों की नाराज़गी बढ़ाई, जिसमें गंभीर प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ा। आपको पता है tanishq एक अच्छी वो ज्वेलरी की कंपनी टाटा ग्रुप्स की विज्ञापन में क्या दिखाया गया था। अगर आपने नहीं देखा तो मैं आपको बताना चाहूँगा। tanishq के विज्ञापन में एक हिंदू महिला की गोद भराई की रस्म दिखाई गई थी। इस लड़की की शादी मुस्लिम परिवार में हुई है। इसमें हिंदू संस्कृति को ध्यान में रखते हुए मुस्लिम परिवार सभी रस्मों रिवाजों को मनाता है, हिंदू धर्म के हिसाब से कराता है। विज्ञापन में गर्भवती महिला अपनी सास से पूछती है, माँ ये रस्म तो आपके घर में होती भी नहीं है। इस पर उसकी सास जवाब देती है, बिटिया को खुश रखने के लिए रस्म तो हर घर में होती है। विज्ञापन को love jihad को बढ़ावा देने के आरोप में लगने लगे सोशल मीडिया पे हिंदू समाज के द्वारा, लोगों के द्वारा। tanishq ने का बहिष्कार शुरू हुआ तो tanishq ने वो ऐड वापस ले लिया, तो अब वो ऐड वापस जा चुकी है। धन्यवाद।